ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। बेंगलुरु और दिल्ली से हमारी खास पेशकश एक और ग्यारह आप देख रहे हैं। आपको याद होगा कल प्रधानमंत्री ने वर्चुअल तरीके से इस पूरे चंद्रयान थ्री के मिशन को देखा था, बधाइयां दी थी इसरो के वैज्ञानिकों को। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने एक बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि चंद्रयान थ्री पर ही ये मिशन, ये पूरा का पूरा इसरो का प्रोजेक्ट अभी यहीं थमा नहीं है, आगे भविष्य में अभी बहुत सारी चीजों पर अध्ययन और शोध किया जाना बाकी है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण बात प्रधानमंत्री ने कही, ये बड़ी खबर आपको बता दें कि अब सूर्य पर आदित्य एल वन के जरिए अध्ययन किया जाएगा। यानी कि अब चांद के बाद सूरज पर इसरो के वैज्ञानिकों की नजर होगी। उसके बाद उन्होंने कहा कि हम वीनस का भी अध्ययन करेंगे। सौर मंडल के जो तमाम प्लैनेट्स हैं उनको लेकर इसरो लगातार अध्ययन करता रहा है, लेकिन अब चांद के बाद सूर्य पर इसरो की नजर टिक जाएगी। यानी कि जो वर्षों और महीनों की मेहनत है चंद्रयान थ्री के जरिए वो रंग लाई और अब हौसले और ज्यादा बुलंद हैं इसरो के वैज्ञानिकों को इन तमाम अध्ययनों को लेकर। और ये जो बड़े बड़े मिशन, चाहे वो अब सूर्य की बात प्रधानमंत्री की ओर से कही गई हो आदित्य एल वन के जरिए, इससे यह शोध किया जाएगा कि किस तरीके से सूर्य और उससे जुड़ी तमाम जो ऊर्जा है वो कैसे इस पूरे मिशन को और ज्यादा आगे बढ़ा सकती है।
तो चांद से लगातार खुशखबरियां आ रही हैं। लैंडर विक्रम काम कर रहा है, रोवर प्रज्ञान भी चांद की सतह पर उतर चुका है, लग गए हैं। और इसरो ने खुद ट्वीट करके जानकारी दी है कि भारत ने चांद पर चहलकदमी शुरू कर दी है। जल्द ही विक्रम और प्रज्ञान चांद के बारे में ऐसी जानकारियां भेज सकते हैं जो अंतरिक्ष विज्ञान में तहलका मचाने वाले साबित होंगे।
We have achieved soft landing on the moon. India is on the moon.
चंदा मामा दूर के, लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि चंदा मामा।
के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा।
किसी शक, किसी आशंका, किसी डर, किसी खौफ की अब कोई गुंजाइश नहीं रही। अब आप डंके की चोट पर कह सकते हैं, चांद हमारी मुट्ठी में है। हम चांद के शहंशाह हैं। हमने चांद को जीत लिया है। हमारा मिशन चंद्रयान थ्री कामयाब रहा है।
और सॉफ्टली चंद्रमा के सतह पे लैंड हो चुका है।
We had a very soft landing and it actually achieved most of the nominal conditions for the landing, including the velocity of touchdown.
कल इसरो के प्रमुख ने चंद्रयान थ्री की सॉफ्ट लैंडिंग की घोषणा की थी। अब इस मिशन के कामयाबी के सबूत खुद चांद से आने लगे हैं। पहली खुशखबरी से बाहर आ चुका है। दूसरी खुशखबरी, रोवर प्रज्ञान चांद की सतह पर चहलकदमी कर रहा है। तीसरी खुशखबरी, प्रज्ञान ने डेटा संग्रह करना शुरू कर दिया है। चौथी खुशखबरी, लैंडर विक्रम भी लगातार काम कर रहा है। पांचवी खुशखबरी, लैंडर विक्रम ने चांद से तस्वीर भेजना भी शुरू कर दिया है। इसरो का यह ट्वीट इस बात की पुष्टि करता है कि चंद्रयान थ्री सौ फीसदी कामयाब रहा। इसरो ने घोषणा की है फॉर मून। रोवर नीचे उतरा और भारत चांद पर चला। लैंडर विक्रम ने कल ही एक तस्वीर भेजी थी जिसमें चांद की सतह पर उसकी परछाई दिख रही है। यह तस्वीर बता रही है कि लैंडर विक्रम सही ठिकाने पर उतरा है। उसने अपने लिए चांद पर सुरक्षित जमीन तलाशने में कामयाबी हासिल की। अब यह सवाल आपके जहन में उठ रहा होगा कि चंद्रयान थ्री के अगले हिस्से में क्या होने वाला है। बेहद मोटे तौर पर आप यूं समझ लीजिए कि लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान की उम्र महज चौदह दिनों की होगी। चौदह दिनों के बाद विक्रम और प्रज्ञान चांद की सतह पर ही समाधि ले लेंगे। वो इसलिए क्योंकि चांद पर चौदह दिनों तक सूरज की रोशनी होगी, फिर घना अंधेरा होगा। विक्रम और प्रज्ञान में सोलर पैनल लगे हैं, उन्हीं से दोनों को ऊर्जा मिलती है। धूप नहीं होगी तो दोनों निष्क्रिय हो जाएंगे, यानी उनकी मौत हो जाएगी। अंधेरे के साथ साथ चांद के इस कड़ाके की ठंड पड़ेगी, तापमान माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाएगा। विक्रम और प्रज्ञान के पुर्जे इतनी ठंड झेल नहीं पाएंगे। तो हमारे पास चौदह दिनों का वक्त है, बल्कि उससे भी कम का वक्त शेष बचा है और शोध की संभावनाएं अनंत हैं। चांद से भेजे डेटा विज्ञान के क्षेत्र में क्रांति ला सकते हैं, तहलका मचा सकते हैं। चांद पर जीवन की संभावना, चांद पर पानी की संभावना, चांद पर खनिज संपदा की संभावना, चांद पर स्पेस सेंटर की संभावना, चांद से दूसरे ग्रहों की पड़ताल की संभावना, चांद की उत्पत्ति का रहस्य, पृथ्वी जैसे दूसरे ग्रहों की खोज। शोध की कोई सीमा ही नहीं बचती जिसमें चंद्रयान के भेजे डेटा मददगार हो सकते हैं। इसलिए इस कामयाबी को दुनिया भी सलाम कर रही है। दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें इस उपलब्धि को महान बता रही हैं। बेंगलुरु से नेहा बाथम के साथ Aaj Tak ब्यूरो।
तो चंद्रयान थ्री के जरिए भारत ने अपनी सफलता के झंडे पूरी दुनिया भर में गाड़ दिए हैं। पूरी दुनिया की नजरें कल इस चंद्रयान थ्री मिशन पर टिकी हुई थी और इसरो ने अपनी इस कामयाबी के जरिए ये साबित कर दिया है कि अगर मन में कुछ ठान लिया जाए तो वो कतई मुश्किल नहीं है। चंद्रयान टू की असफलता के बाद वो रुके नहीं, वो थमे नहीं और चंद्रयान थ्री के जरिए उन्होंने साबित कर दिया कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचना भी संभव है। इस पूरे मिशन को, इस पूरे रोवर की लैंडिंग को देखने के लिए हजारों करोड़ों लोग से तो जुड़े ही, लेकिन यूट्यूब के जरिए भी लोगों ने इस कामयाबी को देखा और इतिहास के गवाह बने।
लैंडर मॉड्यूल पूरी तरह से सेफली और सॉफ्टली चंद्रमा के सतह पे लैंड हो चुका है।
We have achieved soft landing on the moon. India is on the moon.
इन तालियों का इंतजार कर रहा था पूरा हिंदुस्तान।
लैंडर मॉड्यूल
ये कोई मामूली तालियां नहीं, ये वो तालियां हैं जो दुनिया बदल कर रख देने की ताकत रखती हैं।
लैंड हो चुका है।
ये वो तालियां हैं जिनकी गूंज इस वक्त आप पूरी दुनिया में सुन सकते हैं।
गर्व की बात है। हिंदी में कि चंदा मामा दूर के, लेकिन अब हम ये कह सकते हैं चंदा मामा अपने घर के।
ये वो तालियां हैं जिन पर देश के प्रधानमंत्री तालियां बजाते हैं। ये वो तालियां हैं जिन पर सेना तालियां बजाती है, क्रिकेटर तालियां बजाते हैं, पूरा देश तालियां बजाता है। ये तालियां अंतरिक्ष विज्ञान में भारत की धमक की मुनादी कर रही हैं। जरा देखिए, जब हमारा विक्रम चांद की सतह की तरफ कूच कर रहा था तो पूरी दुनिया कैसे सांसें थामे एक एक एक्शन को गौर से देख रही थी। इसरो के यूट्यूब चैनल पर लाइव प्रसारण शुरू होने के पैंतालीस मिनट के भीतर दर्शकों की संख्या अस्सी लाख को पार कर गई। दर्शक यूट्यूब चैनल पर टूट पड़े। चंद्रयान थ्री की लैंडिंग के एन पहले इस चैनल पर सब्सक्राइबर्स की संख्या करीब छब्बीस लाख थी। प्रसारण के तेरहवें मिनट में तैंतीस लाख लोग लाइव प्रसारण देखने लगे। सत्रहवें मिनट में चालीस लाख लोग जुड़े। इकतीसवें मिनट के बाद इसरो के यूट्यूब चैनल पर तिरपन लाख से ज्यादा लोग लाइव प्रसारण देख रहे थे। तैंतालीस मिनट पर छियासठ लाख लोग लाइव प्रसारण देख रहे थे। इसके बाद कुछ ही मिनटों में दर्शकों की संख्या अस्सी लाख पहुंच गई। करीब एक घंटे के लिए जैसे दुनिया की नजर इसरो पर ही ठहर गई। सिर्फ एक घंटे में इसरो के यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर्स की संख्या छब्बीस लाख से पैंतीस लाख हो गई, यानी नौ लाख बढ़ गई।
लैंडर मॉड्यूल पूरी तरह से सेफली और सॉफ्टली चंद्रमा के सतह पे लैंड हो चुका है।
चंद्रयान थ्री ने इस मोर्चे पर भी अब तक के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं।
लिए बहुत ही गर्व की बात हिंदी में एक कहावत,
जो अब तक नहीं हुआ वो कल हो गया। The world ranking नाम के ट्विटर हैंडल की ये रिपोर्ट देखिए। यूट्यूब पर अब तक ब्राजील और दक्षिण कोरिया के फुटबॉल मैच की लाइव स्ट्रीमिंग ही सबसे अधिक इकसठ लाख लोगों ने एक साथ देखी थी, जिसे बुधवार को चंद्रयान थ्री की लाइव स्ट्रीमिंग ने पटखनी दे दी। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर ब्राजील और क्रोएशिया का फुटबॉल मैच है, जिसे बावन लाख लोगों ने एक साथ देखा था।
The control room just before landing.
पूरी दुनिया की मीडिया इसरो की कामयाबी की खबर को प्रमुखता से दिखा रही थी।
In control. Now, just to explain what we're going to see, Prime Minister.
Lander module.
B B C पर चंद्रयान थ्री की कामयाबी ब्रेकिंग न्यूज बन रही थी।
Research Organization
C N N ISRO की तारीफ के पुल बांध रहा था।
from the mission. And look at these pictures of the
Wall Street Journal भी उस वक्त चंद्रयान की खबरें दिखा रहा था।
The importance of space exploration is measured by steps and leaps for mankind.
चांद के जनूबी कुतुब पर उतरकर।
पड़ोस में बैठा पाकिस्तान का मीडिया भी भारत की कामयाबी को नजरअंदाज नहीं कर पा रहा था। वहां की हुकूमत को वहां का मीडिया आईना दिखा रहा था। चंद्रयान थ्री की लैंडिंग वर्ल्ड मीडिया के लिए मेगा शो बन गई। इसके आगे बड़े बड़े इवेंट फीके पड़ गए। इसरो ने दिखा दिया कि विज्ञान क्या नहीं कर सकता, वो आविष्कार कर सकता है तो टी आर पी भी बटोर सकता है।
है। ये हम लोगों के बहुत ही गर्व की बात है।
Aaj Tak ब्यूरो।
तो विक्रम प्रज्ञान इस वक्त किस हालत में है और आगे चंद्रयान थ्री मिशन को कैसे पूरा किया जाएगा, इस बारे में इसरो प्रमुख डॉक्टर एस सोमनाथ से Aaj Tak ने एक्सक्लूसिव बातचीत की है।
Uh, first, tell us what is the mood in your team? How overwhelmed are you? How proud and how happy are you today?
No, they are very joyful. They are excited to see the success of their uh, hard work uh, happening uh, right on moon, and uh, all that they wanted to achieve, the nominal mission has been achieved. So they are really excited uh, to see further work uh, to happen now, uh, including the science experiment that are to happen. It also involves complex processes, complex activities, and involves a lot of systems on board to work very well. So they're all looking for towards that now.
Uh, take us through the last fifteen minutes. Like, uh, I saw the live visuals. All of you were quite relaxed. You knew what was happening. Things were under control. Take us through what, what you were going through in the last fifteen minutes since the start of the power descent till the time.